गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं केंट वर्सेस समरसेट के बीच में जो ये T20 blast का मुकाबला खेला जाएगा। Full preview, full info, full detailed logical analysis, हर एक प्लेयर का सिचुएशन वाइज एनालिसिस, कौन सा प्लेयर का सिलेक्शन कब होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में डिस्कस करके बताया जाएगा, जिससे आप चाहे स्मॉल लीग खेलते हो या ग्रैंड लीग खेलते हो, आपको खुद से कॉन्फिडेंट आएगा कि किस प्लेयर को आपको किस टीम में लेना है। और आपको बाद में एक डेमो टीम भी दिखाया जाएगा स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग का जो भी आप खेलते हो, ठीक है। तो बस आपको पूरा वीडियो देखना है। वीडियो स्टार्ट होने से पहले अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो बहुत अप्रिसिएशन अगर आप करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। बाकी मैं कभी बोलता नहीं हूँ, बाकी आपको अच्छा लगे तो कर सकते हैं। इसके अलावा फाइनल अपडेट जो भी होता है इस वीडियो के बाद, कोई भी अपडेट आती है जो आपकी फाइनल टीम में बहुत काम आता है, वो सारी चीज़ें हम टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करते हैं फ्री में। तो टेलीग्राम चैनल से अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल जाके टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया। तो फटाफट जाओ एंड जुड़ जाओ, बिल्कुल फ्री है। अब दोस्त अगर हम बात करें इस मैच का, तो ये मैच खेला जाएगा सेंट लॉरेंस ग्राउंड कैंटरबरी के ग्राउंड पे। डोमेस्टिकली यहाँ पे इक्यावन मुकाबले खेले गए, जिसमें एक सौ चौहत्तर का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है, एक सौ सत्तर और एक सौ नब्बे के बाद पंद्रह पंद्रह बार स्कोर गया। यानी अगर आप मोटा मोटा देखोगे तो पचास मैच में से तीस मैच में एक सौ सत्तर के पार स्कोर गया है, ठीक है। टिपिकल नेचर अगर मैं आपको इस ग्राउंड का बताऊँ ना, तो यहाँ पर एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी के समथिंग स्कोरिंग देखने मिल सकता है, अगर खुद बल्लेबाज खराब ना खेले तो, क्योंकि विकेट से उतना ज़्यादा परेशानी नहीं होती है बल्लेबाजों को, बॉल बल्ले पे आसानी से आती है। दूसरी बात, पेसर्स को थोड़ा इनिशियल मूवमेंट रहता है यहाँ पे, तो पेसर्स को थोड़ा मदद आप मान सकते हैं। सेकंड इनिंग के जो स्पिनर्स हैं, जो क्वालिटी स्पिनर्स हैं या जो फर्स्ट इनिंग में जो क्वालिटी स्पिनर्स है, वो विकेट लेके जा सकते हैं, अदरवाइज पेसर्स को थोड़ा मोर असिस्टेंट रहता है यहाँ पे इन कंपेयर टू स्पिनर्स, ठीक है। एक मैच यहाँ पे इस टूर्नामेंट में खेला गया जहाँ पर ना एक सौ तेरह बने थे। अब ये ग्लॉसेस्टर की टीम कोलैप्स कर गई थी, पिच से कोई ऐसा नहीं था कि बहुत मुश्किल था बैटिंग करना, इनकी टीम खराब खेली। उसके अलावा यहाँ पे अगर देखेंगे तो कैंटन ने उसे चेज कर लिया था, और यहाँ पर देखो स्पिन को तीन, पेसर्स को नौ विकेट, यानी वही चीज़ पेसर्स को थोड़ा ज़्यादा असिस्टेंट है। अगर हम बात करें ना लास्ट सीजन यहाँ तीन मुकाबले खेले गए थे T20 blast के, उसमें क्या हुआ तो एक सौ चौरासी फर्स्ट इनिंग का average score, one one sixty five second inning का एवरेज स्कोर, स्पिन को तेरह, पेसर्स को इक्कीस विकेट मिले हुए हैं। लास्ट मैच का जो मैंने आपको ये लास्ट सीजन के तीन मैच है, जो टिपिकल नेचर है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। और जो ये तीनों मैच है ना, ये आप देख सकते हो, जो तीनों मैच हुआ है लास्ट सीजन उसका यहाँ पे कि पर मैच में कितने विकेट स्पिन ने लिए, पेस ने लिए, इस तरीके से। दोनों टीम का हेड टू हेड अगर हम बात करें, इक्कीस मुकाबले खेले गए, कैंट ने चौदह बार, समरसेट ने सात बार जीता हुआ है। दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख सकते हो, कौन सी टीम के प्लेयर्स का क्या बैटिंग स्टाइल है, लाइक टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों का, और कौन सा बॉलर किस टाइप का बॉलर है, कौन स्पिनर है, कौन पेसर है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने मिल जाएगी। अब समरसेट की टीम तीन में मुकाबले खेली है, तीनों जीती हुई है। कैंट की टीम ने दो मुकाबले खेले, एक जीते एक हारे हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आप कैंट की टीम की बात करें तो playing eleven with recent score, दो मैच जो खेले हुए हैं, पहले इनका इंपॉर्टेंट प्लेयर देख लो, ड्रमंड जे डेनली, उसके बाद George Linde, Jordan Cox, Sam Billings, Jake Linning, Kane Richardson, Michael Hogan, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो यहाँ पे मुये ने लास्ट मैच में 59 का स्कोर किया, ड्रमंड ने अच्छा स्कोरिंग किया हुआ है, डेनली ने अच्छा किया हुआ है, लिंडे ने थोड़ा डिसेंट परफॉर्मेंस दिया हुआ है। उसके अलावा सैम बिलिंग्स का फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है, यहाँ पर जैक लिनिंग ने डिसेंट परफॉर्मेंस किया हुआ है, केन रिचर्डसन और होगन ने अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है, ध्यान रखना इन लोगों का। इसके अलावा इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है, कितने ओवर की बॉलिंग करता है, वो देख लेते हैं। देखो पावर प्ले में Jay Denley, Michael Hogan, George Linde, Kane Richardson. वैसे माइकल होगन और केन रिचर्डसन के ज़्यादा चांसेस है अगर इनिशियल मूवमेंट रहा तो। अगर सामने राइट हैंडर्स है और स्पिन से ये लोग शुरुआत करते हैं तो George Linde left arm orthodox है। इनके लिए डेथ में केन रिचर्डसन और माइकल होगन ये दो अच्छे खासे चांसेस है कि ये लोग डेथ में बॉलिंग करते हैं। अगर इनको किसी और बॉलर की जरूरत पड़ती है, इन दोनों में से अगर कोई महंगा साबित होता है तो एविसन है इनके पास, स्टुअर्ट भी है, ठीक है। ये स्टुअर्ट ये भी कभी कभार डेथ में बॉलिंग कर लेते हैं कभी कभार। अब इनकी टीम से जो पूरे चार ओवर की गेंदबाजी करेंगे, एक होगन हो गए, केन रिचर्डसन हो गए, लिंडे हो गए, ये तीनों के अच्छे खासे चांसेस है कि पूरे चार ओवर डाले। इसके अलावा जी स्टीवर्ट ये चौथे नंबर पे जो पूरे चांसेस रखते हैं कि अच्छे खासे ओवर डालेंगे। बाकी एविसन, जैक लिनिंग और यहाँ पे डेनली, ये लोग अकॉर्डिंगली शेयर करेंगे जिस तरीके से सिचुएशन डिमांड करती है, ठीक है। इसके अलावा ये कुछ इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा और जो येलो कलर से मेंशनड है वो अच्छा स्टैट्स रखता है, तो आपको ये चीज़ें पहचानने में दिक्कत नहीं होगी कि किस प्लेयर का स्टैट्स अच्छा है और किसका बुरा है। ये बॉलिंग से स्टैट्स है, बैटिंग से स्टैट्स है, तो आप देखते हुए चल सकते हो हर एक प्लेयर का। इसके अलावा ये रिसेंट स्कोर है इस टूर्नामेंट से पहले, इस टूर्नामेंट का हमने बात कर लिया जो भी प्लेयर्स हैं, ठीक है। हर एक प्लेयर का रिसेंट स्कोर आप देखते हुए चल सकते हो यहाँ पे। इसके अलावा विजन इलेवन पे साइन अप नहीं किया तो फटाफट कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ साइन अप कर लो, क्योंकि यहाँ पर ना आपको Daily Free Giveaways मिलते हैं, 500 का Signup Bonus मिलेगा, लोवेस्ट एंट्री फीस है, रैंकलेस का प्रोटेक्शन है, अगर आपका रैंकलेस हो रहा है तो आपका रिफंड हो जाता है। इसके अलावा लीडर बोर्ड के गिव अवे अलग से चलते रहते हैं, अभी आईपीएल में एक crore plus leader board give away चल रहा था। क्विक कस्टमर सपोर्ट है, batting fantasy, bowling fantasy, reverse fantasy, अलग अलग टाइप के फैंटेसी खेल के आप पैसा कमा सकते हो। देखो जो लोवेस्ट एंट्री की बात आती है ये हम जैसे यूजर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। रीजन क्या है, जैसे मान लो कोई लीग आप खेल रहे हो चौंतीस सौ निन्यानवे की विजन इलेवन पे, उसका पैसा जो है आप लोग अदर प्लेटफॉर्म पे अड़तीस सौ पचास इतना पैसा आप दे रहे हो, यानी कि साढ़े तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा। अब आप देखो दस दिन अगर आपने ये लीग खेला तो आप पैंतीस सौ रुपये एक्स्ट्रा पे कर दोगे। तो मैं यही कहना चाहता हूँ, हम एक्स्ट्रा पैसा क्यों दें, हम पैसे अपने बचाएंगे विजन इलेवन पे खेल के। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाके साइन अप करो। ये डिपॉजिट ऑफर भी है, अगर आप लोग खेलना चाहते हैं, डिपॉजिट करना चाहते हैं तो फर्स्ट डिपॉजिट ऑफर भी आपके लिए, जिसमें हंड्रेड परसेंट का कैश बोनस मिलेगा। अब समरसेट की बात करते हैं, playing eleven with recent score important player. यहाँ से ये चार इंपॉर्टेंट है, लेविस ग्रेगोरी और नीचे Ben Green, Craig Overton, Matt Henry और पीटर सिडल। इनके most of the player important है और इनकी टीम स्ट्रॉन्ग दिख रही है ऑन पेपर। तीन में से तीन मुकाबले जीत कर भी, जीत कर भी आ रही है।
अगर देखोगे टॉम बेंटन ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, will Smith का थोड़ा परफॉर्मेंस डाउन है, मतलब उतना अच्छा नहीं कर पाया, बट कर सकते हैं, लास्ट मैच में अच्छी टच में दिख रहे थे। कैडमोर ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया हुआ है। टॉम अबेल को ज़्यादा मौका मिलता नहीं है, बट मौका मिलता है तो ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। ग्रेगोरी ने अच्छे विकेट्स निकाले, अभी तक पाँच विकेट निकाले हुए। बेन ग्रीन ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है, क्रेग ओवरटन ने भी काफ़ी अच्छा किया, आरवी मर्वे ने भी आते ही काफ़ी अच्छा किया, मैट हेनरी और पीटर सिडल ने भी अच्छा किया। मोस्ट ऑफ the player इनकी टीम का इनफॉर्म है, तो इनकी टीम थोड़ा फेवर तो रखेगी। अब इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है, कितने ओवर की बॉलिंग करता है, वो देख लेते हैं। तो Craig Overton, Matt Henry, Peter Siddle power play में, डेथ में Ben Green, Peter Siddle, Matt Henry, ये तीनों आपको देख सकते हैं। लास्ट मैच में ये दोनों आए थे, but Matt Henry can also bowl in death. इसके अलावा जो इनकी टीम से पूरे चार ओवर करते हैं Craig Overton, Matt Henry, Peter Siddle, RV Merwe और बेन ग्रीन, ये अच्छे खासे चांसेस रखते हैं कि पूरे चा, चार ओवर करेंगे। इसके अलावा जो भी महंगा साबित होता है, जिसका भी दिन खराब रहता है, लेवाइस ग्रेगोरी उनसे ओवर ले लेते हैं और वो शेयर होता हो जाता है। जैसे लास्ट मैच में मैट हेनरी ने शेयर किया, उससे पहले बेन ग्रीन ने एक ओवर शेयर किया हुआ था, और उसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे ओवरटन ने एक, एक ओवर शेयर किया हुआ था, क्योंकि ये लोग महंगे साबित हुए थे। तो यही चीज़ है, जो महंगा साबित होगा ना उसका ओवर शेयर हो जाएगा और वो खाते में जुड़ेगा ग्रेगोरी के। तो ये चीज़ें ध्यान रखना। आ, इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। आ, यहाँ पर अदर प्लेयर्स का स्टैट्स है, ये बॉलिंग से, ये बैटिंग से, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता है ना, वहाँ पे आपको इनका स्टैट्स मिल जाएगा। इसके अलावा आ, अगर हम बात करें इनके रिसेंट प्लेयर इस टूर्नामेंट से पहले, तो रिसेंट रिसेंट स्कोर इस टूर्नामेंट से पहले, तो ये भी आपके सामने आप देख सक देखते हुए चल सकते हो। अब थोड़ा हम हेड टू हेड स्टैट्स की बात करेंगे। जब दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं तो किसका कैसा परफॉर्मेंस है। कैट की तरफ से ड्रमंड का सैंतीस का एवरेज है, अट्ठाईस का एवरेज है जे डानली और डेनली, और सैम बिलिंग्स का ट्वेंटी नाइन का एवरेज है, पचपन का एवरेज है Jordan Cox, Jack Leaning twenty nine और बावन का एवरेज है जॉर्ज लिंडे। अब अगर हम बात करें समरसेट की तरफ से तो टॉम अबेल तिरपन का एवरेज है, चौवालीस का एवरेज है टॉम बेंटन का, आरवी मर्वे ने इकतीस की एवरेज से रन बनाए हुए, Gregory, Craig Overton, Will Smith और बेन ग्रीन, इन सब का थोड़ा डिसेंट सा रिकॉर्ड है। इसके अलावा अगर हम बात करें ना बॉलिंग से, तो देखो यहाँ से फिर से स्टुअर्ट का नाम आएगा, पाँच मैच में सात, बाकी सबका थोड़ा डिसेंट सा रिकॉर्ड है। यहाँ पर ग्रेगोरी का ग्यारह इनिंग में पंद्रह विकेट है, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। अब वेन्यू स्टेट्स की बात करते हैं, यानी इस ग्राउंड पे जब मुकाबले होते हैं तो कौन से प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है। कैट की तरफ से बात करें फिर से ड्रमंड का नाम है, Joe Denly, Sam Billings, Jack Leaning और जॉर्डन कॉक्स, इनका नाम हेड टू हेड में भी था और यहाँ पे भी, इवन इनका भी नाम हेड टू हेड में था जॉर्ज लिंडे का, और वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड है, अट्ठाईस का एवरेज है। इसके अलावा टॉम बेंटन का भी हेड टू हेड में अच्छा था, टॉम अबेल का भी हेड टू हेड में अच्छा था, तो इनका भी वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, यानी कि इन प्लेयर्स का अच्छा रिकॉर्ड है इस ग्राउंड पे और इस टीम के अगेंस्ट। बाकी ग्रेगोरी 25 का एवरेज रखते हैं इस टीम के अगेंस्ट। अगर हम बात करें बॉलिंग से तो फिर से जी स्टुअर्ट का नाम आपने देखा होगा, वहाँ पे भी अठारह इनिंग में अठारह विकेट है और हेड टू हेड में भी देखा होगा। बाकी सबका थोड़ा डिसेंट सा रिकॉर्ड है। यहाँ पे ग्रेगोरी का नाम फिर से आ रहा है, इनका भी आपने देखा होगा ग्यारह मैच में चौदह विकेट हेड टू हेड में और यहाँ पे चार इनिंग में पांच विकेट इस ग्राउंड पे। तो ओवरऑल इनका रिकॉर्ड हेड टू हेड venue में दोनों में अच्छा है। अब थोड़ा प्लेयर बैटल देख लेते हैं, यहाँ से आपको कुछ प्लेयर्स का स्ट्रेंथ और वीकनेस का अंदाजा लगेगा।
जैसे डैनियल बर्न ड्रमंड है, क्रेग ओवरटन के सामने 25 गेंदों में दो बार, ग्रेगोरी के सामने तैंतीस गेंदों में दो बार, लेकिन उनसठ रन भी बनाए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद जे डेनली की बात करें, बेन ग्रीन ने छः गेंदों में एक बार, क्रेग ओवरटन ने इनको बीस गेंदों में एक बार, आरवी मर्वे ने छत्तीस गेंदों में एक बार। इसके अलावा सैम बिलिंग्स आरवी मर्वे से चौबीस गेंदों में उनतीस रन बनाए, दो बार आउट हुए। तो आरवी मर्वे का नाम आपको बार बार थोड़ा दिख रहा होगा, ये चीज़ ध्यान रखना। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ से समर सेट के बैट्समैन का, तो ज़्यादा कुछ है नहीं, एक एक बार आउट किया। ग्रेगोरी को होगन ने बस इक्कीस गेंदों में दो बार आउट किया, और ये डेथ की कहानी है जनरली, इतना स्ट्रगल ये करते नहीं है, ये डेथ की कहानी है, ठीक है। डेथ में हर कोई हिट करने देखता है। बाकी इससे कुछ खास कंक्लूजन निकलेगा नहीं, अगर आपको देखना है आप देख सकते हैं। सेक्शन में आपके पास तीन ऑप्शन है, टॉम बेंटन, सैम बिलिंग्स और जॉर्डन कॉक्स। देखो जॉर्डन कॉक्स अपनी टीम से विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं, सैम बिलिंग्स कर रहे हैं, ठीक है। और सैम बिलिंग्स और जॉर्डन कॉक्स कभी कभी इनकी टीम का बैटिंग पोजीशन ऊपर नीचे होता रहता है, इनकी टीम का नहीं मतलब ये दोनों जो प्लेयर्स हैं सैम बिलिंग्स और जॉर्डन कॉक्स, ये दोनों ऊपर नीचे होते रहते हैं, अपनी पोजीशंस को इंटरचेंज करते रहते हैं। कभी कभी क्या होता है जॉर्डन कॉक्स आपको टू डाउन या थ्री डाउन दिखेंगे, कभी कभार सैम बिलिंग्स टू डाउन या थ्री डाउन दिखेंगे, तो ये ऊपर नीचे होते रहते हैं। और सैम बिलिंग्स का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, वैसे बल्लेबाज तो इनमें मतलब ऐसा कैलिबर है कि ये बड़ी पारी खेल सकते हैं, बट उतना कंसिस्टेंट रहते नहीं है, डेट्स वाई मैंने नहीं लिया है। और जॉर्डन कॉक्स है तो अच्छे प्लेयर जो पावर हिटिंग करते हैं, कम गेंदों में ज़्यादा रन बनाने के लिए जाने जाते हैं। रिसेंटली लंका प्रीमियर लीग में बहुत अच्छा फॉर्म था इनका, बट यहाँ पे अभी बैटिंग पोजीशन ढंग से फिक्स ना होने के चलते मैंने टॉम बेंटन को लिया क्योंकि ये हमारे लिए एक सेफ पिक रहेंगे स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओपन कर रहे हैं, प्लस लास्ट के कुछ मैचेस से अच्छा स्कोरिंग भी कर रहे हैं और विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, तो ये सेफेस्ट ऑप्शन है। फॉर्म भी ठीक ठाक है, हालांकि ये भी हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, भरोसेमंद नहीं है, बट अभी फॉर्म अच्छा है, ठीक है। नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। बैटिंग सेक्शन से देखो कैडमोर मस्ट पिक, टेक्निकल बल्लेबाज है, कंसिस्टेंट स्कोरर है, मस्ट पिक रहेंगे। डैनियल बाल्ट्रामेंट भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस बल्लेबाज, टेक्निकल बल्लेबाज, कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते हैं। टॉम अबेल ये भी वन ऑफ द बेस्ट बल्लेबाजों में से एक है जो बैटिंग में ऐसी काबिलियत रखते हैं कि फर्स्ट गेंद से हिटिंग भी कर सकते हैं और ज़रूरत है कि एंकर करते हुए खेलते हो तो वो भी कर लेते हैं, और ऐसा इनके सामने कोई ऐसा स्ट्रगल भी नहीं है कि किसी गेंदबाज के सामने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं। ओवरऑल सब गेंदबाज को अच्छा खेल लेते हैं, लाइक स्पिन और पेस दोनों को, ठीक है। इसलिए मैं इनको हमेशा मस्ट पिक बोलता हूँ। बस लास्ट के कुछ मैचेस से ना इनको ज़्यादा मौका मिला नहीं है, एक आध मैच में मौका मिला है तो उसमें हर मैच में प्रूफ कोई नहीं कर पाता है, but most of the matches में आपको रन बनाते हुए दिखेंगे, इसलिए इनको लिया। जे डेनली को भी मैंने ले लिया, ले लिया है, पार्ट टाइम गेंदबाजी कर सकते हैं एक आध ओवर। वैसे गेंदबाजी से मैं ज़्यादा उम्मीद कर नहीं रहा हूँ, बट बल्लेबाजी से मैंने थोड़ा उम्मीद किया है। एज प्लेयर मैं इनको लेके जा रहा हूँ, टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज है, एक्सपीरियंस है एंड कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए भी जाने जाते हैं। फिलहाल के लिए मेरी टीम में है, बट अगर आप इनको छोड़ने का रिस्क लेना चाहो, एक एक्स्ट्रा बॉलर आपको लेके जाना है जो मैं आपको बता दूंगा, तो आप उनको लेके जा सकते हो। Will Smith no doubt बहुत अच्छे प्लेयर हैं जो कि इनिंग को बिल्ड करना जानता है। दिक्कत कहाँ पे आती है कि ये कंसिस्टेंट नहीं रहते हैं, ठीक है। अगर इनको स्टार्ट अच्छा मिल गया ना तो ये बहुत बड़ी इनिंग खेल सकते हैं, इनमें वो काबिलियत है, इनिंग को बिल्ड कैसे किया जाता है। बट वही प्रॉब्लम है कि इनको स्टार्ट मिल नहीं मिल नहीं पाता है, तो ये फिर जल्दी विकेट दे देते हैं, ओवर अटैकिंग हो जाते हैं, ठीक है। वो एक दिक्कत है, इसलिए मैंने नहीं लिया। लास्ट के कुछ मैचेस से उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया है, बट आप इनको कभी भी बैक कर सकते हो। इनके पास जो मैंने बोला ना इनिंग बिल्ड करने की पावर रहती है, मतलब काबिलियत है, वो कभी भी इनको एक बड़ा इनिंग खेल के ये दे सकते हैं आपको। मेरी टीम में अभी फिट नहीं बैठे, मुयो ने लास्ट मैच में अच्छा स्कोरिंग किया, बट वही है कि अभी इनका लिस्ट में जो स्टैट्स है और जो टी ट्वेंटी है उतना ज़्यादा क्रिकेट खेला नहीं हुआ है। तो मैं अभी कहूँगा आप इनको देख लो कि किस तरीके से इनका टेक्निक है, अकॉर्डिंग टू अकॉर्डिंग आप अपने ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग फिर आप इनको देख सकते हो कि इनको लेना है या नहीं लेना है, ठीक है। लेमन भी उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं। उसके बाद यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में ग्रेगोरी मस्टा पिक, देखो इनका ओवर्स का श्योरिटी नहीं रहता है, दो तीन ओवर डालते हैं ना तो कभी कभार क्या होता है कि विकेट लेस भी जा सकते हैं, बट अगर ये पूरे चार ओवर डालते तो मैं बोलता कि ये विकेट टेकिंग बॉलर है, बट अभी चार ओवर पूरे डाल नहीं रहे। हालांकि अभी तक इन्होंने पाँच विकेट निकाला है तीन मैच में, उतने ज़्यादा ओवर डाले भी नहीं है फिर भी, बट अगर चार ओवर डालते ना तो श्योर शॉट है कि इनको विकेट जरूर एक ना एक मिलता। बट अभी के लिए क्या है कि दो तीन ओवर डाल रहे हैं प्लस बल्लेबाजी है, तो आप इनको एटलीस्ट स्मॉल लीग की टीम में जरूर रखना, मस्ट पिक की कैटेगरी में आएंगे। ग्रैंड लीग में भले मिस करने का रिस्क ले सकते हो। क्रैग ओवरटन डिसेंट गेंदबाज है, अभी तक परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, स्टार्टिंग में गुच्छे में विकेट लिए हुए हैं, that's why इनको काफ़ी लोग कप्तान बना रहे हैं। थोड़ा सा हिटिंग कर लेते हैं, ओवरऑल बॉलिंग ऑलराउंडर है, बट बैटिंग भी थोड़ा बहुत कर लेते हैं, ठीक है। डेथ में आते नहीं है, मिडल ओवर्स में ओवर करते हैं जनरली। तो अभी के लिए मस्ट पिक क्योंकि फॉर्म अच्छा है और डिसेंट गेंदबाज है, तो अभी के लिए क्या है कि फॉर्म अच्छा है तो आप इनको अपनी टीम में जरूर रखें। स्टुअर्ट और बेन ग्रीन, देखो ये दो ऐसे प्लेयर्स हैं जो आपके लिए गेम चेंजर हो सकते हैं। कैसे? जी स्टुअर्ट, अगर इनके डेथ बॉलर्स प्रॉपर जो डेथ बॉलर है उनका दिन खराब रहता है तो जी स्टुअर्ट आपको डेथ में दिख सकते हैं। तीन से चार ओवर गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी से भी डिसेंट बल्लेबाज है। प्रॉब्लम कहाँ पे है कि अगर इनकी टीम के डेथ बॉलर्स का दिन अच्छा रहता है तो ये डेथ में नहीं आएंगे, मिडल ओवर्स में अपनी बॉलिंग कर जाएंगे और बैटिंग फिर मिडल ऑर्डर में आते हैं तो पता नहीं कितना खेलने मिले ना मिले, तो फिर उस उस समय ये एक एवरेज पिक हो जाते हैं। बट जो मैंने आपको बताया आप इनके ऊपर ग्रैंड लीग में रिस्क लेके जा सकते हो। बेन ग्रीन की बात करें, बेन ग्रीन अभी तक तो देखो डेथ में आते हैं, ठीक है, और तीन से चार ओवर गेंदबाजी है, प्लस ज़रूरत पड़ी तो अच्छी खासी पावर हिटिंग भी कर लेते हैं। अभी लिस्ट में इनका परफॉर्मेंस एक 150 का स्कोर था, प्लस लगातार विकेट निकाल रहे थे, तो ये एक मस्ट पिक रहेंगे स्पेशली जब इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे। अब जैसे मैंने आपको बताया कि समरसेट की टीम के पास ऐसे प्लेयर्स हैं जो मोस्टली अच्छा खासा फॉर्म में नौ से दस प्लेयर, ठीक है, हम सबको नहीं ले पाएंगे, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये मैच रिस्की है। अगर आपको ऐसे मैचेस मिलते हैं ना, देखो इस इस टाइप के मैचेस में आपका लॉस होने का चांसेस ज़्यादा रहता है क्योंकि आप सबको नहीं ले पाओगे, और अगर आप, आपने जिसको छोड़ा है वो परफॉर्म कर गया ना तो टीम एवरेज हो जाती है। That's why मैंने अभी के लिए मैं आपको ये बोल के चलूँगा कि ये मैच उतना अच्छा नहीं है इन्वेस्ट के लिए, आप छोड़ना चाहें तो छोड़ भी सकते हैं। स्टुअर्ट और बेन ग्रीन के बारे में आपको बताया, दोनों इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, सिचुएशन आपको समझाया हुआ है। जैक लिनिंग और एविसन थोड़े एवरेज पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग में भले ट्राई कर सकते हो। जॉर्ज लिंडे ये आपके लिए एक अच्छे खासे डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं, स्पेशली इन सेकंड बॉलिंग। जब इनकी टीम फर्स्ट बैटिंग करे तो बैटिंग से प्रमोशन हो सकता है, टेक्निकल बल्लेबाज है, अभी ऐसे टी ट्वेंटी में अच्छा स्कोरिंग भी किया हुआ है एक, एक आध मैच में। उसके अलावा चार ओवर पूरी गेंदबाजी, सामने लेफ्ट आ, सामने राइट हैंडर ज़्यादा है और ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, हो सकता है आ, कि विकेट भी मिल जाए एक आध दो, अगर थोड़ी भी स्लो विकेट होती है बाद में तो, वैसे जनरली होती नहीं है बट विकेट मिल सकता है क्योंकि अगर इनकी टीम ने अच्छा स्कोर कर दिया तो। तो ये एक डिफरेंशियल पिक रहेंगे स्पेशली इन सेकंड बॉलिंग, ध्यान रखना अभी के लिए मेरी टीम में है। उसके अलावा Matt Henry must pick, wicket taking bowler, no doubt कोई भी नहीं हो लेके जाओ।
उसके अलावा लास्ट मैच में ओवर जरूर कटा था इनका, बट महंगे साबित हुए थे तभी, अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं था कि इनके ओवर हमेशा कटते हैं। आरवी मरवे इस टीम के मैक्सिमम बल्लेबाजों के अगेंस्ट मैचअप इनका अच्छा है, इन्होंने विकेट्स निकाले हुए हैं और देखो ये विकेट टेकिंग बॉलर है, बट क्या है ना कि कभी-कभी इनके ओवर कट जाते हैं, वो एक दिक्कत रहता है कि इनकी टीम अगर स्पिन के लिए उतना अच्छा खासा विकेट नहीं है ना तो कभी भी इनके ओवर काट सकती है। लेकिन अभी के लिए मैं मान के चल रहा हूँ सामने राइट हैंडर ज़्यादा है, ये बॉलिंग पूरे चार ओवर डाल सकते हैं और बल्लेबाजी से भी थोड़ी बहुत हिटिंग कर सकते हैं। That's why मेरी टीम में केन रिचर्डसन कोई भी इनिंग हो must have pick wicket taking bowler है और तो और अगर फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी आती है तो इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी रिस्क ले सकते हो बनाने का। उसके अलावा माइकल होगन, ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है, बट अनफॉर्चुनेटली मैं अपनी टीम में नहीं ले पाया हूँ क्योंकि मेरे ग्यारह खिलाड़ी कंप्लीट हो चुके हैं। अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करती है तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो, डेथ में आते हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है। Same thing for Peter Siddle, wicket taking bowler है, चाहे कोई भी इनिंग हो। अभी क्या है ना कि बीबीएल में इनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा रहा नहीं था, लास्ट मैच में भी थोड़े महंगे साबित होते बट विकेट लेके चले गए थे। और एक चीज़ का ध्यान रहे, डेथ में आते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट इनिंग में मस्ट पिक, सेकंड इनिंग में आप भले छोड़ने का रिस्क ले सकते हो पीटर सिडल को, बट uh, मैं कहूँगा कि यार स्मॉल लीग में अगर आप लेने के लिए कैपेबल हो, आपके पास जगह है तो आप इनको लेके जा सकते हो। उसके अलावा नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। जो स्मॉल लीग की टीम हो रही है यानी तीन चार मेंबर वाली टीम, वो कुछ इस प्रकार से, जहाँ पे कप्तानी मैंने कैडमोर को दिया हुआ है, वाइस कप्तानी मैंने बेंटन को दिया हुआ है। अभी क्या है ना कि इन दोनों को कप्तानी वाइस कप्तानी देना थोड़ा रिस्की है क्योंकि जो कैडमोर है वो प्योर बैट्समैन है और जो टॉम बेंटन है वो प्योर हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं। बट बेंटन का फॉर्म थोड़ा अच्छा है, प्लस कीपिंग बैकअप है, डेट्स वाई मैंने उनको वीसी किया हुआ है क्योंकि मेरे पास अदर गुड ऑप्शन दिखे नहीं। हाँ, जॉर्ज लिंडे की टीम अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग करती है ना तो इनके ऊपर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना के रिस्क ले सकते हो। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, सामने वाली टीम में राइट हैंडर ज़्यादा और इनको बैटिंग में प्रमोशन मिल सकता है। टेक्निकल बल्लेबाज है, अभी ऐसे टी ट्वेंटी में अच्छा स्कोरिंग भी किया था, चार ओवर पूरे कर रहे हैं, अगर थोड़ा भी स्लो विकेट हुआ ना सेकंड इनिंग में तो ये विकेट लेके जा सकते हैं, तो रिस्क ले सकते हो सेकंड बॉलिंग में। इसके अलावा ग्रेगोरी, अगर आपको बिल्कुल ही सेफ जाना है, इनको इनको वाइस कैप्टन नहीं बनाना है या कैप्टन नहीं बनाना है, तो ग्रेगोरी जो कि तीन से चार मतलब दो से तीन ओवर गेंदबाजी प्लस जरूरत पड़ी तो बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, कप्तान है, विकेट टेकिंग एबिलिटी के, तो इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, ठीक है, ध्यान रहे। बाकी ग्रैंड लीग में Kane Richardson, Tom Abell, George Linde, Jay Denley, इन लोगों को जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन कर लेना ग्रैंड लीग में। इसके अलावा ट्रंप पिक्स के तौर पे Jordan Cox, Sam Billings, Will Smith, Ben Green और जी स्टीवर्ट, ये लोग आपके लिए ट्रंप पिक का काम करेंगे। जैसा मैंने वीडियो में समझाया है कि कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में आपके लिए अच्छा पिक हो सकता है एज प्लेयर ग्रैंड लीग में। अगर आप स्मॉल लीग में ट्राई कर रहे हैं तो ध्यान रहे ये थोड़े रिस्की प्लेयर्स होते हैं, आप लोग का लॉस हो सकता है, तो अगर आप लॉस झेल सकते हो ये या तो एक तरफा ये लोग प्रॉफिट भी करवा सकते हैं, तो अगर आप लोग लॉस झेलने की क्षमता रखते हो तो ही इनको स्मॉल लीग में ट्राई करना, अदरवाइज आप सेफ जाओ, ठीक है। और इन ट्रम्प पिक्स का यूज़ करते हो और ये जीएल कैप्टन वाइस कैप्टनसी का यूज़ करते हो आप ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन बना सकते हो। मैं अभी आपको एक डेमो कॉम्बिनेशन दिखा देता हूँ, बट ये वाली जो टीम है ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में लगाने की गलती मत करना। अब इस टीम में किस तरीके से चेंजेस करने हैं मैंने आपको कुछ और सेफ पिक्स बताए हुए हैं जिनको हम अपनी टीम में नहीं ले पाए। आप उनको कब और किस सिचुएशन में ले सकते हो, प्लेइंग इलेवन को देखते, नंबर ऑफ बॉलर को देखते हुए और टॉस रिपोर्ट को देखते हुए, जो सारी चीज़ें मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करता हूँ फ्री में। तो टेलीग्राम से अभी जाके जुड़ जाओ फटाफट, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जुड़ जाओ। वहाँ पे आपको सारी अपडेट मिल जाती है और वो अपडेट का फायदा उठा के आप अकॉर्डिंगली अपनी टीम में चेंज कर पाओगे और खुद से अपनी टीम बना पाओगे। आपको टीम कॉपी करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर आपने वीडियो पूरा देखा होगा आपको इतनी इन्फॉर्मेशन तो मैंने दे दी है। अब ये ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन है, मैं आपको बोल रहा था कि जीएल का भी एक टीम कॉम्बिनेशन मैं आपको दिखा दिया करूंगा। ये टीम आपको सेम तो नहीं लगानी है, मैंने आप जस्ट आपके आइडिया के लिए बताया कि जो मैंने ये कैप्टन वाइस कैप्टन और ये जो ट्रम्प पिक्स बताया ना, इन्हीं का यूज़ करते हुए मैंने टीम बनाया। वाइस कैप्टन से मैंने एबल को दे दिया, यहाँ पर मैंने बेंटन को ड्रॉप करने का रिस्क लिया, जॉर्डन कॉक्स को ले लिया, बाकी मैंने ज़्यादा रिस्क लिया नहीं है। यहाँ पर ग्रेगोरी को ड्रॉप करने का रिस्क ले लिया बेन ग्रीन को लेके, बाकी ऑलमोस्ट कैप्टन मैंने थोड़ा सा रिस्क बना दिया। तो वही वाला S L plus differential, two three differential pick और differential picks with captain and vice captain plus almost same S L players हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से अपना जो भी कॉन्सेप्ट लगा के ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस को बना सकते हो। ये सिर्फ डेमो कॉम्बिनेशन है। तो होप करता हूँ आपने वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा। अगर सीखा है एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।